आगे बढ़ने से पहले हम थोड़ा ये एक उदाहरण लें और बेहतर समझ के लिए, क्योंकि हमारा पहला बिंदु जो है समझ का वो है कि अंतर्राष्ट्रीय संगठन हमें चाहिए क्यों? अंतर्राष्ट्रीय संगठन क्या है ये हम समझ गए। अंतर्राष्ट्रीय संगठन के मायने क्या हैं ये भी हमने थोड़ा सा समझ लिया। अंतर्राष्ट्रीय संगठन की आवश्यकता क्यों पड़ी इसको भी एक दो बिंदु में हमने समझने की कोशिश की। तो क्या हम मान लें कि उन्हीं एक दो कारणों से अंतर्राष्ट्रीय संगठन की ज़रूरत पड़ती है? इसके लिए उदाहरण की ओर चलें, हमारा एक सामाजिक संगठन होता है, हर समाज का अपना अपना संगठन। उदाहरण के लिए हम लेते हैं जैन समाज संगठन या क्षत्रिय समाज संगठन। ये संगठन के उद्देश्य क्या होते हैं? सामाजिक संगठन का उद्देश्य क्या है? क्यों बनाया जाता है संगठन? सर्वप्रथम यदि क्षत्रिय समाज संगठन है तो क्षत्रिय समाज संगठन क्षत्रिय हितों, क्षत्रियों के हितों में कार्य करेगा। उनके हितों में ध्यान रख के, उनके हित को ध्यान में रखकर कार्य करेगा। अब कैसे कार्य करते हैं ये? सरकार या शासन कुछ कानून यदि बना रही है तो ये संगठन उस पर नज़र रखे रहते हैं कि इन नए कानूनों से क्षत्रिय समाज का नुकसान है या फायदा है। यदि नुकसान है तो सरकार पे वो दबाव बनाते हैं ऐसे कानूनों को लागू ना करने के लिए, और यदि फायदा है तो सरकार को उसके लिए बधाई देते हैं और उम्मीद करते हैं कि आगे भी ऐसे ही कानून उनके हित में बनते रहेंगे। दूसरा, किस तरीके से कार्य करते हैं? क्षत्रिय संगठन या इस तरह के सामाजिक संगठन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर क्षत्रिय समाज के पूरे देश के लोग एक दूसरे से मिलेंगे, एक दूसरे को पहचानेंगे, पहचान बढ़ने पर एक दूसरे के साथ अपने संबंध बनाएंगे, वैवाहिक संबंधों की बात होगी, व्यापारिक संबंधों की बात होगी। हो सकता है रायपुर के क्षत्रिय परिवार को जो किसी एक विशेष वस्तु के व्यापार में यहाँ पर है, उसे अपनी उस वस्तु के निर्माण के लिए किसी एक अन्य वस्तु की जरूरत पड़ती है जिसका उत्पादन तमिलनाडु में होता है, और क्षत्रिय परिवार वहाँ तमिलनाडु में उसका मालिक है। दोनों के बीच में संबंध स्थापित हो गए और दोनों की जो आवश्यकताएं हैं उसकी पूर्ति हो जाएगी।
उसके साथ ही अपने समाज के जो पढ़ने लिखने वाले बच्चे हैं, उनके लिए स्कॉलरशिप आदि की व्यवस्था, जो दिव्यांग हैं, शारीरिक रूप से कमज़ोर हैं, उनके लिए कुछ विशेष व्यवस्थाएँ, वैवाहिक कार्यस्थल की व्यवस्था, क्षत्रिय नेताओं की, क्षत्रिय महापुरुषों को लेकर कार्यक्रम, क्षत्रिय इतिहास को लेकर विभिन्न तरीके के योजनाएँ और प्रचार प्रसार आदि आदि, ऐसे बहुत से बिंदु हैं जिसको लेकर ये सामाजिक संगठन स्थापित होते हैं और उसके पीछे उद्देश्य होता है अपने समाज का हित और ऐसा करते हुए सुनिश्चित करना कि पूरे देश का हित हो। दूसरे का अहित नहीं देख, देखेंगे, अपने समाज का हित सर्वोच्च ये सुनिश्चित करते हुए कि यह देश के हित में भी हो। उसी प्रकार अंतर्राष्ट्रीय संगठन की भी जरूरत पड़ने लगी। जैसे क्षेत्रीय स्तर पर, जातीय स्तर पर, धार्मिक स्तर पर संगठनों की जरूरत पड़ी, ऐसे ही अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की भी जरूरत पड़ी। जब विश्व छोटा हो गया, विश्व के सभी देश एक दूसरे पर निर्भर हो गए, व्यापारिक व्यवस्था, आर्थिक व्यवस्था ऐसी हो गई कि सब देश एक दूसरे पर निर्भर हो गए, तो अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की आवश्यकता बढ़ती गई। बिंदु बिंदु दर बिंदु यदि हम बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय संगठन की सबसे ज़्यादा जरूरत युद्ध और शांति के मामलों में पड़ती है, क्योंकि युद्ध की भयावहता जिसका मैंने बारंबार जिक्र किया है, वह लगातार विश्व को इस बात की चेतावनी देता रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय संगठन की जरूरत है। चेतावनी देता रहा है कि एक ऐसे अंतर्राष्ट्रीय संगठन की जरूरत है जिसके दांत हों, जो प्रभावशील हो, जो प्रभावशाली हो, लीग ऑफ नेशंस जैसा कमजोर ना हो। तो पहली जरूर, पहला कारण अंतर्राष्ट्रीय संगठन के होने का, युद्ध और शांति के मामलों में मदद करे। मदद कैसे करें? यदि कोई दो देशों के बीच में युद्ध की संभावना है तो उन संभावनाओं को समाप्त करने की कोशिश करें, चाहे बातचीत करवा के, चाहे समझौते के माध्यम से, चाहे दबाव के बल पर, चाहे बायकॉट करके, आर्थिक व्यवस्था, आर्थिक तरीके से उन पर दबाव बनाकर आदि आदि। उसके कई तरीके हैं। दूसरा जो उद्देश्य है, दूसरा जो कारण है कि क्यों हमें अंतर्राष्ट्रीय संगठन चाहिए, दूसरा कारण है एक दूसरे की सहायता करने के लिए। ये बात स्पष्ट हो गई है कि जैसे मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, वह न स्वयं अकेले खुश नहीं रह सकता। यदि उसे खुश होना है तो समाज में रहना पड़ेगा। ऐसा ही हर देश एक सामाजिक देश है। सामाजिक देश के तात्पर्य, अकेले कोई देश स्वयं में फल फूल नहीं सकता, खुश नहीं रह सकता। उसे निश्चित रूप से इस विश्व व्यवस्था का हिस्सा बनना ही होगा। और ऐसा करते हुए उसे, उसके लिए ज़रूरी है कि वो मदद करे, मदद ले। दूसरे देशों की मदद करना, अपनी, अपने लिए मदद मांगना, मदद लेना, और ऐसा करते हुए अपना जीवन स्तर और विश्व का जीवन स्तर बढ़ाना। तीसरा जो कारण हो सकता है जिसके कारण अंतर्राष्ट्रीय मंचों की आवश्यकता पड़ती है, वो है कि जो अंतर्राष्ट्रीय झगड़े हों उसे शांतिपूर्ण तरीके से हल करवाने की कोशिश करना, ताकि ये झगड़े ऐसा रूप न ले लें कि जिससे फिर युद्ध की का उन्माद पैदा हो जाए। अंतर्राष्ट्रीय झगड़ों से तात्पर्य क्या है? जैसे भारत पाकिस्तान की सीमा में जो नदियाँ बहती हैं, रावी, झेलम, सतलज, चिनाब, ब्यास, ये नदियों को लेकर, उसके पानी के बंटवारे को लेकर भारत पाकिस्तान में झगड़ा है। कश्मीर को लेकर तो है ही झगड़ा, ये भी एक भारत और पाकिस्तान के बीच का झगड़ा है, लेकिन नदियों को लेकर भी है, कई देशों के बीच में सीमाओं को लेकर झगड़ा है, कुछ गांवों को लेकर झगड़ा है, आदि आदि। ये झगड़े प्रारंभिक स्तर पे ही निपटा लिए जाएँ, इन झगड़ों के कारणों को प्रारंभिक स्तर में हटा दिया जाए, ऐसी कोशिश इस अंतर्राष्ट्रीय संगठन के माध्यम से होती है। तो इसलिए अंतर्राष्ट्रीय झगड़ों और विभेदों को शांतिपूर्ण तरीके से हल करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की जरूरत पड़ती है, इसलिए हमें अंतर्राष्ट्रीय संगठन चाहिए। कई बार क्या होता है कि अंतर्राष्ट्रीय ऐसे कुछ मसले आ जाते हैं कुछ देशों के सामने जिसे अकेले हल नहीं कर सकते। ऐसे कुछ मामले आ जाते हैं कुछ देशों के बीच में जिसे अकेले हल नहीं किया जा सकता, उसके लिए विश्व समुदाय की जरूरत पड़ती है, उनके दबाव की, उनके प्रभाव की। उसके लिए भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन चाहिए। ऐसे मुद्दों को निपटाने के लिए भी अंतर्राष्ट्रीय। अभी कोरोना हुआ, ये कोरोना क्या भारत अकेले स्वयं सुनिश्चित कर सकता था कि भारत में कोरोना ना हो?
भारत में कोरोना ना हो, इसके लिए आवश्यक है कि विश्व में भी कोरोना ना हो। आप समझ रहे हैं इस बात को? तो इसलिए जैसे कोई महामारी हुई या ग्लोबल वार्मिंग का जो मुद्दा है, ग्लोबल वार्मिंग ये ऐसा मुद्दा है जिसे भारत अकेले हल नहीं कर सकता, अमेरिका अकेले हल नहीं कर सकता, कोई कितना भी शक्तिशाली हो इसे अकेले हल नहीं किया हो। जो पर्यावरण में जो बदलाव हो रहा है, मौसम में जो बदलाव हो रहा है, विश्व के तापमान में जो परिवर्तन हो रहा है, इसका इलाज भारत अकेले नहीं कर पाएगा, कोई भी शक्ति नहीं कर सकती। इसके लिए तो सामूहिक प्रयास की जरूरत है। तो ऐसे मुद्दे जिसके लिए सामूहिक प्रयास की जरूरत है, उसके लिए भी हमें अंतर्राष्ट्रीय संगठन की जरूरत पड़ती है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय संगठन एक आवश्यकता है। क्यों चाहिए, इसमें इतने बिंदु हमने देखे। इन बिंदुओं को पढ़ने से ये स्पष्ट लगेगा कि ये मात्र एक लग्जरी नहीं है, एक आवश्यकता है वर्तमान, और खासकर वर्तमान में जब दुनिया बहुत छोटी हो गई है, जब एक देश की घटना दूसरे देश को प्रभावित करने में कोई समय नहीं लगाती, जब एक देश की घटना एक देश में कुछ बात होती है तो उसका असर दूसरे देश पर पड़ता है। जब कुछ ऐसे मुद्दे जिसका अकेले हल निकालना असंभव है, तो ऐसी स्थिति में अंतर्राष्ट्रीय संगठन चाहिए। अब ये काम कैसे करते हैं? अंतर्राष्ट्रीय संगठन बनेगा क्यों चाहिए, इसको जानने के बाद इनके काम करने का तरीका क्या होगा? सहयोग, मात्र सहयोग। एक ही इसके लिए रास्ता है, सहयोग, सहयोग का मार्ग, कोऑपरेशन। और कोऑपरेशन तभी संभव है जब कुछ उसकी आ, कुछ उस कोऑपरेशन के कुछ आधार हो, कुछ दायरा हो, कुछ उसके कानून हो, कुछ उसका ढांचा हो, आधार हो, दायरा हो, उसके अपने कानून हो, उसका ढांचा हो, स्ट्रक्चर हो, तभी तो एक संगठन ऑर्गेनाइज्ड संगठन कहलाएगा। किसी तात्कालिक समस्या के लिए संगठित हो जाना एक बात है, लेकिन तात्कालिक समस्या के लिए, लेकिन विश्व में दिन प्रतिदिन चौबीसों घंटे घटनाएँ हो रही हैं, उन घटनाओं पर पैनी नज़र रखना, सुनिश्चित करना कि इन घटनाओं का दुष्प्रभाव ना पड़े, सुनिश्चित करना कि ये घटनाएँ विश्व को गलत तरीके से प्रभावित ना करें, इसके लिए ज़रूरी है कि कोई सा ऑर्गेनाइज्ड स्ट्रक्चर हो। और इसी ऑर्गेनाइज्ड स्ट्रक्चर की ज़रूरत ने संयुक्त राष्ट्र संघ के स्थापना की नींव रखी। तो अब हम ये समझ गए कि संयुक्त राष्ट्र संघ हमें क्यों चाहिए, या संयुक्त राष्ट्र संघ के निर्माण की पृष्ठभूमि अब हम समझ गए होंगे। संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में दो लोगों के विचार बड़े जरूरी हैं आपको जानना कि कैसे लोगों का क्या कहना है संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना के लेकर। डॉग हैमरशोल्ड जो संयुक्त राष्ट्र संघ के दूसरे महासचिव थे, महासचिव का अर्थ है अंग्रेजी में secretary general, second secretary general. क्या है सेक्रेटरी जनरल, ये हम चर्चा करेंगे। फिलहाल आप इतना जान लें कि Dag Hammarskjold second secretary general थे और सेक्रेटरी जनरल जो होता है वो संयुक्त राष्ट्र संघ के कार्यालय का मुखिया होता है। मैंने बताया कि एक स्ट्रक्चर की जरूरत होती है, ऑर्गेनाइज स्ट्रक्चर की, किसी भी संस्था को चलाने के लिए। तो संयुक्त राष्ट्र संघ नाम की संस्था के लिए भी एक जो स्ट्रक्चर है, उस स्ट्रक्चर का मुखिया जो सतत रूप से वहां बैठता है वो कहलाता है सेक्रेटरी जनरल या महासचिव डॉग हैमरशोल्ड। डॉग हैमरशोल्ड ने क्या कहा संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में? संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन मानवता को स्वर्ग में पहुंचाने के लिए नहीं बल्कि नरक से बचाने के लिए हुआ है। संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन मानवता को स्वर्ग पहुंचाने के लिए नहीं बल्कि नरक से बचाने के लिए हुआ है। आप सोच सकते हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ की व्युत्पत्ति के पीछे जो लोग जिम्मेदार थे वो कितने, कितनी बड़ी पीड़ा से गुजर रहे थे द्वितीय विश्व की भयावहता के कारण। द्वितीय विश्व युद्ध की जो घटनाएं थीं, उन्होंने तत्कालीन समाज को, तत्कालीन नेताओं को, तत्कालीन राष्ट्र नेताओं को इतनी बुरी तरह झझकोर दिया था कि नर्क से बचाने के लिए उन्होंने कि अगली ऐसी झझ दुर्घटना से बचाने के लिए हमें कुछ करना होगा और उस कुछ करने का परिणाम संयुक्त राष्ट्र संघ।
संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना स्वर्ग बनाने के लिए नहीं हुई। यानी एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना के पीछे एक नेगेटिव थॉट उसका आधार बना, नेगेटिव थॉट। चूँकि हमें नर्क नहीं चाहिए, नर्क बनाने से बचना है, इसलिए भाई एक ऐसी संस्था बनाएँ जो हमें इन स्थितियों से बचा के रखे। ये बयान स्वयं संयुक्त राष्ट्र संघ के सेक्रेटरी जनरल का है। ऐसी एक दूसरा बयान, और ये बयान, ये स्टेटमेंट भारत के एक बहुत प्रसिद्ध विचारक ने दी है, जो वर्तमान में राजनीतिज्ञ भी हैं और संयुक्त राष्ट्र संघ में कार्य करने का बड़ा लंबा अनुभव रहा है उनका, शशि थरूर, जो संयुक्त राष्ट्र संघ में सार्वजनिक सूचना और संचार के पूर्व अवर सचिव थे। उनका क्या बयान है? बद कही की चौपाल। क्या कहा? बद कही की चौपाल, ठीक कहा आपने। संयुक्त राष्ट्र संघ में खूब बैठकें होती हैं, दनादन भाषण होते हैं, खासकर आम सभा के वार्षिक सत्र में। संयुक्त राष्ट्र संघ की एक आम सभा होती है साल में एक बार, उसकी स्थापना दिवस के आगे पीछे, और स्थापना दिवस जो है उस दिन तो रहती है आम सभा की बैठक, साल में एक बारी जरूर होती है, जिसमें दुनिया भर के राज्याध्यक्ष, दुनिया भर के देशों के मुखिया उसमें आते हैं। उस पर, उस घटनाक्रम पर श्री शशि थरूर का ये कमेंट है कि ये तो बद कही कि चौपाल है, ठीक कहा आपने। संयुक्त राष्ट्र संघ में खूब बैठकें होती हैं, दनादन भाषण होते हैं, खासकर आम सभा के वार्षिक सत्र में, लेकिन जैसा चर्चिल कहते थे, हथियार लड़ाने से बढ़िया है कि जुबान लड़ाई जाए। हथियार लड़ाने से बढ़िया है कि जुबान लड़ाई जाए। क्या यह बात बेहतर नहीं कि ऐसी एक जगह हो जहाँ दुनिया के सारे राष्ट्र इकट्ठे हों, सारे राज्याध्यक्ष इकट्ठे हों और कभी कभार अपनी बातों से एक दूसरे का सिर खाएँ, बनिस्बत लड़ाई के मैदान में एक दूसरे का सर कलम करने के। कितना अच्छा बयान है। शशि थरूर संभवतः किसी व्यक्ति के इस वक्तव्य पर प्रतिक्रिया कर रहे थे जिसने कहा होगा कि संयुक्त राष्ट्र संघ में होता क्या है, कुछ भी तो नहीं होता, भाषण होते रहते हैं साल में, बैठकें होती हैं, उन बैठक, भाषण और समायोजन को लेकर बहुत खर्चे होते हैं, दनादन भाषण होते हैं, परिणाम कुछ नहीं निकलता। उस पर इनका कहना है कि कम से कम इन बैठकों में शामिल होकर लोग भले ज़ुबान से लड़ लेते हों, लेकिन ये हथियारों की लड़ाई से बेहतर तो है। क्या ये बेहतर नहीं कि ऐसे सब नेता लोग इकट्ठे हो जाएँ, एक दूसरे का सर खाएँ भाषणों के माध्यम से, बातचीत के माध्यम से, कम से कम शांतिपूर्वक तो बैठे हैं। अब बनीबत की लड़ाई के मैदान में एक दूसरे का सर काटें। तो ये दो बयान स्पष्ट रूप से संयुक्त राष्ट्र संघ की अहमियत को सिद्ध करते हैं। डाग हैमरशोल्ड और शशि थरूर, ऐसे बहुत से लोगों के बयान हैं। तो आप समझ सकते हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ कितना, कितनी अहम अंतर्राष्ट्रीय संस्था है और जैसा मैं बारंबार कह रहा हूँ, वैश्विक संस्था है। ये दो उदाहरण एक बहुत महत्वपूर्ण बात की ओर इशारा करते हैं और वो है कि ये जो अंतर्राष्ट्रीय संगठन होते हैं, ये हर मर्ज की दवा नहीं होती, हर बीमारी का दवा नहीं है, इलाज नहीं है, लेकिन महत्वपूर्ण है। दवाइयाँ जो होती हैं, एक दवाई सभी बीमारी का इलाज नहीं कर देती, हर चीज़ की अलग अलग हर बीमारी की अलग अलग दवाइयाँ हैं। ऐसे ही अलग अलग अंतर्राष्ट्रीय संगठन अलग अलग दिक्कतों को अलग अलग समस्याओं को निराकरण करने के लिए बने हुए हैं और इनकी अपनी अहमियत है। अंतर्राष्ट्रीय संगठन युद्ध रोकने में और शांति बहाली में मदद करते हैं, ये इसमें कोई दो मत नहीं। 1945 के बाद लगभग 70 75 वर्ष गुजर गए हैं। इन 75 वर्षों की घटनाओं ने ये बात तो साबित कर दी कि बातचीत के माध्यम से काफ़ी कुछ समस्याएँ, संवाद के माध्यम से काफ़ी कुछ समस्याएँ हल की जा सकती हैं। तो संवाद पर बहुत ज़ोर संयुक्त राष्ट्र संघ में या अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के प्लेटफॉर्म में होता है। देशों की सहायता करते हैं ताकि बेहतर जीवन भी, स्तर भी बने। अफ्रीका जो तुलनात्मक दृष्टि से काफ़ी पिछड़ा हुआ महाद्वीप है, जहाँ देशों की संख्या भी बहुत ज़्यादा है, छोटे-छोटे देश हैं, वहाँ की खुशहाली इसलिए आवश्यक नहीं है कि वहाँ के लोग खुश हों, शायद वहाँ की खुशहाली इसलिए और आवश्यक है कि वहाँ की खुशहाली का असर भारत पर पड़ता है, विश्व पर पड़ता है।
किसी भी एक देश में होने वाली घटना दूसरे देश को बहुत प्रभावित करती है, इस बात को मैं रेखांकित करना चाह रहा हूँ। और इसीलिए गरीबी से लड़ना इसलिए ज़रूरी नहीं, मात्र इसलिए ज़रूरी नहीं कि हमें उन गरीब लोगों की मदद करना है, बल्कि इसलिए ज़रूरी है कि उन गरीबों की गरीबी हटाकर हम ये सुनिश्चित कर रहे हैं कि वे लोग अपराध ना करें, हमारे प्रति कोई दुर्भावना ना रखें, हमें किसी गलत काम में ना ले जाएँ। इसलिए गरीबी का उन्मूलन ज़रूरी है। इतने सबके बाद अब आप समझ गए होंगे कि अंतर्राष्ट्रीय संगठन की ज़रूरत कितनी है। देशों के बीच मनमुटाव होते हैं, पड़ोसियों के बीच होते हैं, पड़ोसियों की परिवार के सदस्यों के बीच में झगड़े होते हैं। लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी है कि अपने बैर विरोध को हम जारी रखें और एक दूसरे से युद्ध की ठान लें, एक दूसरे से बात ना करें। परिवार में जब ऐसा होता है तो हम क्या करते हैं? कुछ समय शांत रहने के बाद फिर बातचीत करते हैं, समस्या का निराकरण करने की कोशिश करते हैं, लेकिन सर कलम करने की, तलवार चलाने की, गोली चलाने की नहीं बात करते। तो उसी प्रकार जिस तरीके से विभेद के मसलों को, विभिन्नता के मसलों को शांतिपूर्वक हल करते हैं घर में, समाज में, राज्य में, उसी प्रकार ऐसे मसलों को शांतिपूर्ण समाधान ढूँढने के लिए, ऐसे मसलों के शांतिपूर्ण समाधान ढूँढने के लिए ये अंतर्राष्ट्रीय मंचों की आवश्यकता पड़ती है। आज का जो विश्व है, जिसे ग्लोबल विलेज कहते हैं, जिसमें राष्ट्रों के बीच में परस्पर निर्भरता बहुत बढ़ गई है, एक दूसरे पर निर्भरता बहुत बढ़ गई है, ऐसी स्थिति में अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की अहमियत बढ़ गई है, ज़रूरत बढ़ गई है। ये अब वर्तमान अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के एक बहुत महत्वपूर्ण अंग बन चुके हैं। कोरोना की घटना को लें, कोरोना पूरे विश्व में हुआ। भारत ने विश्व के अन्य देशों को कोरोना की वैक्सीन भेजी और वो भी फ्री में, मुफ्त में।
आखिर क्यों? ये ऐसा क्या था कि हमने मुफ़्त में भेजी? उत्तर बड़ा सीधा है। यदि हम वैक्सीन ना भेजें तो दूसरे देशों में जब तक उनकी अपनी वैक्सीन नहीं आएगी, तब तक कोरोना होता रहेगा। वहाँ होने वाले कोरोना का असर क्या हमारे देश पे नहीं पड़ेगा? जब तक हमारे यहाँ वैक्सीन के डोज सबको ना लग जाए, तब तक दूसरे देश में हुए कोरोना से हम भी प्रभावित होते रहेंगे। तो हमारी सेहत के लिए, हमारे देश के, हमारे समाज के लोगों की सेहत के लिए ये ज़रूरी था कि पूरा विश्व कोरोना वैक्सीनेटेड हो जाए, कोरोना फ्री हो जाए, और इसलिए भारत ने वैक्सीन भेजी। ये सहयोग का एक, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग का एक बहुत बड़ा उदाहरण। और ये सहयोग यदि करना है तो उसके लिए एक व्यवस्था बनानी होगी, उसके लिए एक सिस्टम बनाना होगा, उसके लिए कोई एक एजेंसी की ज़रूरत पड़ेगी। तो भारत ने इसी इस मामले को लेकर कई एजेंसियों की, अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों की मदद ली, जिसमें एक डब्ल्यू एच ओ भी है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जो यूएनओ का, संयुक्त राष्ट्र संघ का एक हिस्सा है। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के ज़रिए यह सुनिश्चित किया गया कि पूरी दुनिया में सबको वैक्सीन पहुँचे, ताकि कोरोना जैसी महामारी से जल्दी से जल्दी सबको छुटकारा मिले। ये परस्पर निर्भरती, परस्पर निकटता, निर्भरता और बढ़ती निकटता ने अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की अहमियत को भी बढ़ा दिया है। तो बिंदुवार यदि हम इस पर बात करें कि आखिर इसके क्या कारण है अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की ज़रूरत की, नंबर वन, विश्व शांति और सुरक्षा। विश्व शांति और सुरक्षा की बात यदि होती है तो जैसा मैंने बारंबार कहा है, हमें द्वितीय विश्व युद्ध की भयावहता स्मरण हुआ होता है। दूसरे विश्व युद्ध के बाद पूरे विश्व समुदाय ने इसकी ज़रूरत समझी थी, उसकी विभीषिका को लेकर कि भाई अब हमें किसी भी तरीके से ऐसे घटनाक्रम से बचना होगा यदि अपने को तृतीय विश्व युद्ध से बचाए रखना है तो। और ये तभी संभव है जब एक सामूहिक प्रयास हो।
1945 में संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना एक सामूहिक सुरक्षा की ज़रूरत को पूरा करता है। सामूहिक सुरक्षा की ज़रूरत को पूरा करने की जो मंशा थी, जो तीव्रता थी, उसने संयुक्त राष्ट्र संघ को जन्म दिया। दूसरा कारण, सहयोग बढ़ाने की भावना, वैश्विक सहयोग, विश्व समुदाय में सहयोग, चाहे वो आर्थिक क्षेत्र में हो, चाहे महामारी जैसे स्वास्थ्य के क्षेत्र में हो, चाहे व्यापारिक क्षेत्र में हो, सांस्कृतिक, शैक्षणिक, वैज्ञानिक, इन सभी क्षेत्रों में सहयोग की बढ़ती ज़रूरत को महसूस किया गया। ये महसूस किया गया कि हम अकेले खुश नहीं रह सकते। यदि हमें खुश रहना है तो विश्व को पहले खुश रखना पड़ेगा। विश्व की खुशी में हमारी अपनी खुशी निहित है। कहते हैं ना कि एक परिवार में, एक घर का जो परिवार है, पाँच सदस्य होते हैं सामान्यतया। उन पाँच सदस्यों में हम सुनिश्चित करते हैं कि सब खुश रहें, क्योंकि उनमें से एक यदि खुश नहीं है तो क्या परिवार के बाकी सदस्य खुश रहेंगे? क्या उस परिवार का माहौल खुशनुमा रहेगा? नहीं। तो इसलिए ये सुनिश्चित करते हैं हम परिवार के सदस्य कि सब लोग खुश रहें। उसी प्रकार अब विश्व एक परिवार बन चला है, एक संयुक्त परिवार बन चला है, और इसलिए ज़रूरी है कि हम सहयोग के ज़रिए व्यापार के क्षेत्र में, सांस्कृतिक क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, वैज्ञानिक क्षेत्र में सहयोग करें, समन्वय बढ़ाएँ। और इसलिए सहयोग और समन्वय के लिए ज़रूरत है कि एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन हो। विश्व स्वास्थ्य संगठन जिसका मैंने अभी ज़िक्र किया, W H O, World Health Organization, ऐसे ही शिक्षा के क्षेत्र में UNESCO, U N E S C O, UNESCO, ये शिक्षा के क्षेत्र में दुनिया में काफ़ी कार्य कर रहा है। ऐसे ही W T O, World Trade Organization, I L O, International Labour Organization, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन जो श्रमिकों के लिए कार्य करता है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर श्रमिकों के लिए कार्य करता है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यूनेस्को विद्यार्थियों बच्चों के लिए कार्य करता है, उनकी खुशहाली के लिए क्या किया जा सकता है उसके प्रयास करता है। और ये सब क्यों? क्योंकि ऐसा विश्वास बढ़ चला है लोगों के मन में कि दूसरों की खुशी उतनी ही आवश्यक है जितनी कि अपनी खुशी। यदि हमको खुश रखना रहना है तो दूसरों को खुश रखना जरूरी होगा। दूसरों की खुशी में हमारी खुशी निहित है। ये सहयोग की एक अहम सहयोग का एक अहम पायदान है। तीसरा, वैश्विक चुनौतियों का सामना और उसका समाधान। अंतर्राष्ट्रीय संगठन ही विश्व की बढ़ती हुई चुनौतियों का सामना कर सकते हैं और उसका समाधान निकाल सकते हैं। मैं अकेले समाधान नहीं निकाल सकता। अब विश्व एक दूसरे पर इतना निर्भर हो चुका है, एक दूसरे पर इतना एक दूसरे से इतना जुड़ चुका है कि अब अकेले समाधान संभव नहीं है। मैं पुनः कोरोना का उदाहरण दूँगा और कोरोना का उदाहरण मैं बारंबार इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि ये निकट भूतकाल में घटी हुई घटना है जिसके आप लोग चश्मदीद गवाह हैं। कोरोना के प्रभाव को, कोरोना को के का कैसे इलाज किया गया, कोरोना से कैसे मुक्ति पाने का प्रयास किया गया, आदि आदि, और कोरोना हुआ क्यों, ये सब बिंदुओं को आपने देखा है, समझा होगा, इसलिए मैं ये उदाहरण बारंबार दे रहा हूँ। तो ऐसे ही तीसरा जो कारण है, तीसरा कारण किस चीज़ का, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के विकास और उदय का तीसरा कारण हम कह सकते हैं कि वैश्विक चुनौतियों का समाधान करता है। ये विश्वास अब सबके मन में आ चुका है कि अकेले नहीं कर सकते। जलवायु परिवर्तन, जिसका मैंने पूर्व में जिक्र किया, गरीबी, अफ्रीका की बात की मैंने, भूखमरी, आतंकवाद, आज की समस्या एक बहुत बड़ी समस्या आतंकवाद है। आतंकवाद का जो सबसे बड़ा उदाहरण जो दिया जाता है वो है नौ ग्यारह के घटना, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर, जहां अमेरिका में उसामा बिन लादेन के आतंकवादी गुट ने वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे दो हवाई हमले किए एक तरीके से, और लगभग तीन हजार जानें गई थीं। उसने पूरी दुनिया को हिला दिया। अमेरिका में जहां पर जो सर्वशक्तिमान देश है, वहां पर यदि ऐसा हमला हो सकता है तो दुनिया में कहीं भी हो सकता है। इस भय ने, इस संभावना ने, ऐसी घटना की भविष्य में संभावना ने ये दुनिया को मजबूर किया कि वे एक दूसरे के और निकट आएं और ऐसी अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं के माध्यम से इस तरह की घटनाओं की पुनरावृत्ति न होने के समुचित कदम उठाएं।
मानवाधिकारों की रक्षा, परमाणु समस्या, परमाणु बम से, परमाणु बम के निर्माण से जो समस्याएँ दुनिया में आ रही हैं, उसका निराकरण कैसे हो? ये भय सदैव देशों को खाता रहता है कि कोई परमाणु, कोई देश का सिरफिरा व्यक्ति परमाणु बम दूसरे देश पर ना गिरा बैठे। जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पर जब बम गिराए गए अगस्त 1945 में तो उसके दुष्परिणाम दुष्परिणाम जग ज़ाहिर हैं। और उस समय के गिराए गए एटम बम की तुलना में आज के परमाणु बम 100 गुना 200 गुना ज़्यादा घातक हैं। ऐसी स्थिति में ये डर सदैव बना रहता है कि कहीं परमाणु बम का कोई उपयोग या दुरुपयोग न कर बैठे। यहाँ पर मैं एक बात कहना चाहूँगा कि इस परमाणु बम के की भयावहता, उसका डर इतना ज़्यादा, उसका कारण, उसको लेकर आइंस्टीन ने जो बयान दिया था, वो सबको सजग कर सकता है। उन्होंने कहा था कि कहीं ऐसा ना हो कि तीसरा विश्व युद्ध इतना भयानक ना हो जाए कि चौथे विश्व युद्ध में लोग धनुष बाण का उपयोग करें। यानी हम इतने बैकवर्ड ना हो जाएँ तीसरे विश्व युद्ध के बाद। तीसरे विश्व युद्ध के बाद, जरा ध्यान से सुने, तीसरा विश्व युद्ध, क्योंकि यदि तीसरा विश्व युद्ध होता है तो परमाणु युद्ध होगा। और यदि परमाणु युद्ध होता है तो निश्चित रूप से मानव जात समाप्त हो जाएगी और हम लोग फिर वही आदिकाल के युग में चले जाएँगे जब धनुष बाण जैसी चीज़ों का उपयोग होगा। विकास की जो हमने इतने लाखों वर्षों में जो प्रगति की है, विकास का जो रास्ता चले हैं, वो सब वापस आदि मानव के स्तर पे आ जाएगा। तो इसलिए वैश्विक चुनौतियों के समाधान के लिए, जलवायु परिवर्तन के समाधान के लिए, जो जलवायु में जो परिवर्तन हो रहा है, तापमान में जो परिवर्तन हो रहा है, ग्लेशियर जो पिघल रहे हैं, पिघलते हुए ग्लेशियर की समस्या केवल उस देश की नहीं है जहाँ के ग्लेशियर पिघल रहे हैं। हिमालय पर्वत पर बढ़ती हुई गर्मी वहाँ के बर्फ़ को लगातार पिघला रही है। ये समस्या केवल भारत की नहीं है। उसके पिघलाने से, पिघलने से जो पानी का बहाव हो रहा है, जो बाढ़ आ रही है, जो अंदरूनी हलचल हो रही है भूमि में, ये केवल समस्या भारत की या नेपाल की नहीं है, जहाँ हिमालय स्थित है, ये एक तरीके से वैश्विक समस्या है। क्योंकि इस तरह की समस्या अन्य देशों के पर्वतों में भी, अन्य देशों में भी आ रही है। तो इसलिए वैश्विक चुनौतियों के समाधान के लिए ज़रूरी है। अगला, वैश्वीकरण की आवश्यकता, यानी संचार माध्यमों के बल से, संचार माध्यमों के ज़रिए ज़रूरत यह है कि हर चीज़ का वैश्वीकरण हो जाए, हर चीज़ का ग्लोबलाइजेशन हो जाए। इस वैश्वीकरण की बढ़ती आवश्यकता के संबंध में यही एक बात आपके लिए काफ़ी है कि मैकलुहान ने जिसे बहुत पहले कहा था, मैकलुहान की दुनिया एक वैश्विक गाँव बन चुका है और वैश्विक गाँव बनने से एक दूसरे पर निर्भरता बढ़ी है। आदान प्रदानों की, विचारों के आदान प्रदान की तीव्रता, संचार माध्यमों से साधनों के आदान प्रदान की तीव्रता, इस तीव्रता ने हमारी निर्भरता को भी बढ़ाया है, दूसरों पर निर्भरता। और इस प्रकार ये जो लेन देन विचारों का, सामानों का, ये लेन देन विवश करता है कि पर्याप्त अंतर्राष्ट्रीय संगठन हो जो इन विभिन्न मुद्दों की समुचित व्यवस्था को सुनिश्चित कर सकें। अंतिम कारण जिसके बारे में मैं बारंबार प्रारंभ में कह रहा हूँ, वो है छोटे और गरीब राष्ट्रों की हितों की रक्षा। जब इसमें एक बिंदु मैं कहना चाहूँगा कि दुनिया अब एक ध्रुवी हो चली है और ये एक ध्रुवी और द्विध्रुवी क्या है, इसका ज़िक्र पूर्व में किया जा चुका है पूर्व के अध्यायों में। तो जिस एक ध्रुवी व्यवस्था में ये पूरी संभावना है कि सर्वशक्तिशाली देश के द्वारा अपनी ताकत का दुरुपयोग किया जाए और ऐसा करते हुए गरीब देश, निर्धन देश, छोटे देश के हितों का ध्यान न रखा जाए। जब द्विध्रुवी व्यवस्था थी 1990 के पहले, जब सोवियत संघ और अमेरिका दो ध्रुवीय देश थे, दो ध्रुवीय ताकतें थी, दो महाशक्तियाँ थीं, तो एक तरीके से संतुलन बना हुआ था।
संतुलन का तात्पर्य आप समझ गए होंगे पहले के अध्यायों में। ये संतुलन बने होने से ये सुनिश्चित था या कम से कम काफ़ी कुछ संभावना थी कि ऐसे कमज़ोर देशों के हितों पर कोई हमला ना करे, उसका कोई दुरुपयोग ना करे। लेकिन अब तो सोवियत संघ का विघटन हो चुका है 1990 के बाद, और अब दुनिया एक ध्रुवी हो चली है जहां अमेरिका का वर्चस्व है। और अमेरिकन वर्चस्व का अध्ययन हम काफ़ी विस्तार से कर चुके हैं। ऐसे में संभावना बढ़ जाती है कि ये गरीब निर्धन छोटे देशों, विशेषकर अफ्रीका और एशिया में, जहां ऐसे देशों की प्रचुरता है, बहुलता है, इनके साथ किसी तरीके का शोषण ना हो। अमेरिका ने एक महाशक्ति के रूप में, आप तो देख ही चुके हैं कि उन अध्यायों में पढ़ चुके हैं कि एक महाशक्ति के रूप में अमेरिका ने कैसे इराक के साथ व्यवहार किया, कैसे लीबिया के साथ व्यवहार किया, आ, कैसे अफगानिस्तान के अंदरूनी मामले में हस्तक्षेप किया और फिर जब इच्छा हुई तो अफगानिस्तान छोड़ के चला भी गया। ऐसा करते हुए ये महाशक्ति उस देश की अखंडता, छोटे देशों की संप्रभुता, इसमें एक राह का रोड़ा बनती है और ये भय सतत रूप से सताते रहता है आज एक ध्रुवीय विश्व में कि कहीं ये महाशक्ति अपना राजनीतिक खेल इन देशों में तो नहीं खेल रही है। और सच्चाई तो ये है कि वास्तव में इराक, लीबिया, अफगानिस्तान, उसके साथ ही जो अन्य कुछ देशों में अमेरिका ने अपनी ताकत का दुरुपयोग किया है, मनमाने ढंग से हस्तक्षेप किया है, अकारण ही उन पर कब्जा किया है। इसकी बढ़ती संभावना को रोकने के लिए भी अंतर्राष्ट्रीय मंच की आवश्यकता है। विश्व की शांति, ऐसी जो घटनाएं हुई हैं इराक में, लीबिया में, अफगानिस्तान में, ये विश्व शांति के लिए खतरा बन जाती हैं। आज अफगानिस्तान आतंकवाद का एक बहुत बड़ा अड्डा बन चुका है। हमारा पड़ोसी राष्ट्र पाकिस्तान आतंकवादी गतिविधियों को बहुत प्रश्रय देते रहता है। ऐसी स्थिति में भारत अकेला इस आतंकवाद से नहीं लड़ सकता, तो अंतर्राष्ट्रीय मंच ऐसे समय में बहुत बड़ी भूमिका निभा सकते हैं और निभाते ही नहीं हैं, बल्कि आने वाले दिनों में इन संगठनों को और मजबूत बनाने की आवश्यकता है। इनको और ऐसे अधिकारों को देने की आवश्यकता है जिससे कि ये समुचित सक्षम कार्रवाई कर सकें। गरीब राष्ट्रों के आर्थिक हितों की रक्षा करना, ये सुनिश्चित करना कि गरीब देश गरीब ही होते ना चले जाएं, क्योंकि इसमें कोई दो मत नहीं कि अमीर अमीर होते जाता है और गरीब गरीब होते जाता है। तो ऐसी स्थिति में क्या गरीब देश और गरीब होते चले जाएंगे? क्या विश्व की अधिकतर जनता जो गरीबी के स्तर से नीचे रहती है, क्या वो और गरीब होती चली जाएगी? क्या उनके हितों की रक्षा करना जरूरी नहीं है? तो अंतर्राष्ट्रीय संगठन यहाँ पर भी बहुत अहम भूमिका निभाते हैं। तो इस प्रकार हम विस्तार से देख चुके हैं कि हमें अंतर्राष्ट्रीय संगठन की आवश्यकता क्यों है। दूसरे शब्दों में संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना के कारणों पर हमने एक नज़र डाली है।